हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज है 29 दिसंबर, ट्रिपल सी एग्जाम स्टार्ट होने में कुछ ही दिन बचे हुए हैं। आपके पास जितना टाइम है आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए। आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस जरूर देखिए, आपको यहाँ से बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो कि same to same triple C exam में देखने को मिलेंगे। तो आज का टेस्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस टेस्ट को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, ग्राफिक ऑब्जेक्ट के कोनों का चयन द्वारा एक साथ किया जा सकता है। चौड़ाई और चौड़ाई, या फिर चौड़ाई और ऊंचाई, या फिर लंबाई और चौड़ाई, या फिर चौड़ाई और लंबाई। तो सबसे पहले आपको समझ में आना चाहिए इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो अगर हम यहाँ पे राइटर में कोई ऑब्जेक्ट इंसर्ट करते हैं, जैसे आप यहाँ पे जा सकते हैं ऑब्जेक्ट इंसर्ट करने के लिए शेप्स में, यहाँ से आप कोई भी ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल इंसर्ट कर दिया है। आप देखिए यहाँ पे जो कॉर्नर्स होते हैं, इन कॉर्नर से अगर हम इसको ड्रैग करते हैं या इसके शेप को चेंज करते हैं तो लंबाई और चौड़ाई दोनों में इसका शेप चेंज होगा। देखिए जैसे यहाँ से कॉर्नर से खींचते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई एक साथ बढ़ रही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, चौड़ाई और ऊंचाई या फिर लंबाई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अगला क्वेश्चन है, प्रति क्लिक मॉडल के आधार पर भुगतान विज्ञापन को कहा जाता है। ये सभी क्वेश्चन दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? प्रति क्लिक मॉडल के आधार पर भुगतान विज्ञापन को कहा जाता है। फीडबैक, प्रायोजित सर्च इंजन विज्ञापन, या फिर सर्च विज्ञापन, या फिर रेफरल लिंक। ये कुछ चुने हुए क्वेश्चंस हैं जो कि दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए थे, जिनको आज के हम ऑनलाइन टेस्ट में डिस्कस कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सर्च विज्ञापन। अब इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, सर्च विज्ञापन क्या होता है। जैसे कि इस पर्टिकुलर मॉडल को बोलते हैं सीपीसी। इसका फुल फॉर्म होता है कॉस्ट पर क्लिक, जो कि सर्च विज्ञापन के मॉडल पे आधारित होता है। तो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पहचान प्रक्रिया एंटीवायरस सॉफ्टवेयर द्वारा उपयोग नहीं की जाती? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको राइट आंसर नहीं पता है तो कहीं पे नोट कर लीजिए। इनमें से कौन सा डिटेक्शन प्रोसेस इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कितने प्रकार के डिटेक्शन प्रोसेस होते हैं। तो चार अलग अलग तरह के डिटेक्शन प्रोसेस होते हैं जिनको एंटीवायरस में इस्तेमाल किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, signature less detection. तो आप यहाँ पे हिंदी वर्जन देख सकते हैं, हस्ताक्षर कम पता लगाना, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये इसका एंटीवायरस डिटेक्शन प्रोसेस नहीं है। अब ये चार कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं? जैसे कि मैंने बताया चार प्रोसेस होते हैं एंटीवायरस डिटेक्शन मेथड, चार होते हैं। पहला होता है signature based detection, heuristic based detection, या फिर बिहेवियरल डिटेक्शन, या फिर क्लाउड बेस्ड डिटेक्शन। तो आप इन चारों के नाम याद रखिए, यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं।
और अगला क्वेश्चन है, लिब्रेऑफिस राइटर में फॉन्ट आकार के ड्रॉप डाउन मेन्यू में निम्न में से कौन सा फॉन्ट आकार विकल्प उपलब्ध नहीं है? ये काफी बेसिक सा क्वेश्चन है, बट कुछ लोग इस पे ध्यान नहीं देते हैं। तो ये ड्रॉप डाउन मेन्यू होता है क्या, इसको भी आप देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करेंगे, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ड्रॉप डाउन मेन्यू। यहाँ से दो चीजें और पूछी जाती हैं, मिनिमम फॉन्ट साइज क्या होता है ड्रॉप डाउन में, तो ये होता है मिनिमम सिक्स, और मैक्सिमम की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखेगा 96। तो ये ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर आपको मैक्सिमम 96 और मिनिमम 6 दिखता है। आप यहाँ पे देखिए six seven eight nine ten, ten point five, इसके बाद 11 12 13, 13 दिया हुआ है, 14 15 16, इसके बाद यहाँ पे 17 मिसिंग है। इसके बाद आप देखेंगे 18 दिया हुआ है, 19 मिसिंग है। तो अब आपको देखना है ऑप्शन में क्या दिया गया है। 10 दिया हुआ है अवेलेबल है, 13 भी अवेलेबल है, 24 अगर आप देखेंगे तो ये भी यहाँ पे अवेलेबल है। आपको यहाँ पे क्लिक करना, आप देखिए नीचे जाइए तो आपको दिखेगा यहाँ पे 24, ये भी अवेलेबल है। It means इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी 19, जो कि ड्रॉप डाउन मेन्यू में उपलब्ध नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स को नेटवर्क कनेक्शन की बहुत आवश्यकता है, प्रस्तावित व्हाइट स्पेस रेडियो मानक क्या कहलाता है? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि दिसंबर मंथ के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेटलेस। इस क्वेश्चन में पूछा गया इंटरनेट ऑफ थिंग्स को नेटवर्क कनेक्शन की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि इंटरनेट ऑफ थिंग्स में जितने भी डिवाइसेस होते हैं वो सभी के सभी नेटवर्क से कनेक्टेड होते हैं। प्रस्तावित व्हाइट स्पेस रेडियो मानक क्या कहलाता है, इसको बोलते हैं वेटलेस। और अगला क्वेश्चन है, विंडो 10 के लिए विकसित नवीनतम प्लेटफॉर्म को क्या कहा जाता है? विंडो 10 के लिए विकसित नवीनतम प्लेटफॉर्म को क्या कहा जाता है? तो ऐसे क्वेश्चन शायद ही आपको कहीं और मिलेंगे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये सभी 100% जेन्युइन क्वेश्चंस हैं जो कि दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, universal Windows platform. एक ऐसा प्लेटफॉर्म या एक नया प्लेटफॉर्म विंडो 10 के लिए विकसित किया गया है जो कि हर एक डिवाइस के लिए कंफर्टेबल होगा। मीन्स जिस भी डिवाइस पे विंडो 10 ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा वहाँ पे सेम यूजर इंटरफेस मिलेगा, सभी ऑप्शंस आपको विंडोज 10 के मिलेंगे। और अगला क्वेश्चन है, कम शक्ति वाली यूएसबी डिवाइस को बिजली की आपूर्ति कैसे की जाती है?
बेसिक सा क्वेश्चन है, जो लो पावर कंजप्शन वाले डिवाइसेस होते हैं जिनको यूएसबी से कनेक्ट किया जाता है, वो उनको यूएसबी के माध्यम से ही पावर सप्लाई मिलती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यूएसबी केबल के माध्यम से। और अगला क्वेश्चन है, ई बिजनेस ग्रोथ की एक बड़ी समस्या है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ई बिजनेस ग्रोथ की एक बड़ी समस्या है, कौन सी बड़ी समस्या है? उचित बुनियादी ढांचे का अभाव, या फिर विक्रेताओं की कमी, या फिर बाजार का अभाव, या इनमें से कोई नहीं। तो ई बिजनेस ग्रोथ की एक सबसे बड़ी समस्या है उचित बुनियादी ढांचे का अभाव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ओके, तो अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सभी क्वेश्चंस आज के इंपॉर्टेंट है, आप इस टेस्ट को लास्ट तक जरूर देखिए, आपको एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगी। और अगला क्वेश्चन है, आरपीए तकनीक की सुविधा का अनुपालन नहीं करती है। यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, आरपीए का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आरपीए का फुल फॉर्म होता है रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिए गए, रिलायबल, एक्यूरेट, हाई प्रोडक्टिविटी या फिर एनालिटिक कैपेबिलिटी। तो यहाँ पे पूछा गया है आरपीए तकनीक किस सुविधा का अनुपालन नहीं करती। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एनालिटिक कैपेबिलिटी का अनुपालन नहीं करती। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वसंपूर्ण मैलवेयर कंप्यूटर प्रोग्राम है जो खुद को दोहराता और अन्य कंप्यूटर में फैलाता है? क्वेश्चन काफी बेसिक सा है, इससे पहले भी इस क्वेश्चन को कई कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बस इसको पूछने का जो तरीका होता है, लैंग्वेज होती है, उसको बदल दिया जाता है। तो बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वार्म। ओके, तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क एक कंप्यूटर के बीच डेटा पैकेट अग्रसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जिम्मेदार है? नेटवर्क पर कंप्यूटर के बीच डेटा पैकेट अग्रसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जिम्मेदार है? सबसे पहला ऑप्शन है रिपीटर, मॉडम, राउटर या फिर हब। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राउटर, जो कि नेटवर्क में एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे डेटा पैकेट अग्रसित या भेजने का काम करता है। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें डेटा पुनर्प्राप्ति के संदर्भ में सबसे तेज पहुंच समय है? Which of the following has the fastest access time in terms of data retrieval? इसका इंग्लिश वर्जन आप नीचे देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसको अगर आप हिंदी में समझने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स लगते हैं। इसी वजह से मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं आपको कंप्यूटर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ना चाहिए।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एसएसडी, जिसका एक्सेस टाइम सबसे कम होता है, ये सबसे तेजी से डेटा एक्सेस किया जा सकता है। और एसएसडी का फुल फॉर्म होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव। कई बार एसएसडी का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा गया है। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन यूनिक्स पर आधारित नहीं है? ये क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। डार्विन, फ्री बीएसडी, पाइथन या फिर लाइनक्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाइथन। एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ये यूनिक्स पर आधारित नहीं है। जबकि डार्विन, फ्री बीएसडी या लाइनक्स की बात करें तो ये सभी यूनिक्स पे आधारित होते हैं और ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है। और अगला क्वेश्चन है, एचटीएमएल के अलावा वेब पेज के दृश्य स्वरूपण को सेट करने के लिए निम्न विकल्पों में से किसका उपयोग किया जाता है? जब आप कोई वेब पेज बनाते हैं तो उसकी बेस लैंग्वेज होती है एचटीएमएल, बट उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसके साथ कई अलग-अलग स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि सीएसएस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सीएसएस का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स। और अगला क्वेश्चन है, आईपी नेटवर्क पर ऑडियो और वीडियो के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो आप सभी प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए, आप हमारी वेबसाइट GyanXp डॉट कॉम से मॉक टेस्ट देते रहिए, यहाँ भी आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस वहाँ पे भी अपलोड हो रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आरटीपी। अब आरटीपी का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, रियल टाइम ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म होता है। और अगला क्वेश्चन है, पीजीपी का मतलब है, मींस पीजीपी का फुल फॉर्म पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A pretty good privacy. और अगला क्वेश्चन है, जो सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच संकेतों की गतिविधियों को नियंत्रित करता है। जो सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच संकेतों की गतिविधियों को नियंत्रित करता है, ALU, control unit, memory unit या फिर सेकेंडरी स्टोरेज। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कंट्रोल यूनिट। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में प्रथम ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है? सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोज़ेक। इसको किसने डेवलप किया? मार्क एंडरसन ने। अगर यहाँ पे पूछा जाता निम्न में से प्रथम वेब ब्राउजर कौन सा है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जो कि नॉन जी आई बेस्ड सबसे पहला एक वेब ब्राउजर था जिसको टिम बर्नर्स ली द्वारा विकसित किया गया था।
और अगला क्वेश्चन है, जब हम कंप्यूटर में दस्तावेज बनाते हैं तो अस्थायी रूप से दस्तावेज कहाँ संग्रहित होते हैं? रैम, रोम, सीपीयू या फिर हार्ड डिस्क? रैम, रोम, सीपीयू या फिर हार्ड डिस्क। तो जब हम कंप्यूटर पे काम कर रहे होते हैं, कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, तो उस टाइम पे वो जो डेटा होता है डॉक्यूमेंट का वो रैम पे स्टोर रहता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रैम। और अगला क्वेश्चन है, आईएमएफ का पूर्ण रूप है। तो फुल फॉर्म के कई सारे वीडियोस हमने अपने चैनल पे अपलोड करके रखे हैं जो कि सभी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स हैं। तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके फुल फॉर्म के वीडियोस देख सकते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A internet message format, एक स्टैंडर्ड होता है। और अगला क्वेश्चन है, कैल्क में फिल्टर क्या है? ये भी काफी बेसिक सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विशिष्ट पंक्तियों को देखने के लिए। जैसे हमारे पास बहुत सारे अलग अलग तरह के डेटा है, उसको आप फिल्टर करना चाहते हैं, उसमें से कुछ विशिष्ट डेटा या स्पेसिफिक रो देखना चाहते हैं तो आप फिल्टर को अप्लाई कर सकते हैं। ये कैसे करते हैं, इसको ऑलरेडी मैंने कैल्क के वीडियोस में प्रैक्टिकल के साथ बताया है। और अगला क्वेश्चन जो कि कैल्क से जुड़ा हुआ है, निम्न में असमांतर ऑपरेटर कौन सा है? Which of the following is an inequality operator? तो इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। जैसे यहाँ पे लिखते हैं टू और यहाँ पे इनइक्वालिटी ऑपरेटर अप्लाई करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं फोर। अब बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? यहाँ पे क्या होना चाहिए, इसका जो राइट आंसर है वो क्या आएगा, ट्रू या फॉल्स? ट्रू आएगा या फिर फॉल्स, जल्दी से बताइए। तो अब इसको आप अच्छी तरीके से समझ लीजिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इस तरह से ऑपरेटर अप्लाई किया जा सकता है, यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए जा सकते हैं और यहाँ पे पूछा जा सकता है ट्रू फॉल्स में ये क्वेश्चन। ओके, अगर यहाँ पे वैल्यूज इक्वल नहीं है देन इसका जो रिजल्ट होगा वो आएगा ट्रू, और इन केस यहाँ पे वैल्यूज इक्वल हैं इस तरह से तो इसका रिजल्ट आएगा फॉल्स, क्योंकि इनइक्वालिटी ऑपरेटर तभी आपको ट्रू देगा जब इनइक्वालिटी होगी, मीन्स वैल्यूज इक्वल नहीं होंगी। जब इक्वल होंगी उस केस में ये देगा फॉल्स। तो आप इसको प्रैक्टिकल के साथ भी देख लीजिए तभी आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे हम चलते हैं कैल्क पे और किसी एक सेल में हम कुछ वैल्यूज को टाइप कर देते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने रखा टू और इस जगह पे रखते हैं फोर और यहाँ पे हम इसका रिजल्ट देखना चाहते हैं। तो सबसे पहले इक्वल साइन लगाएंगे, इसके बाद इस सेल का एड्रेस यहाँ पे हमने क्लिक किया। अब इस जगह पे इनइक्वालिटी ऑपरेटर लगा देते हैं और इसके बाद हम इस सेल को टाइप कर देंगे। आ गया यहाँ पे ए वन, यहाँ पे इनइक्वालिटी ऑपरेटर लगा हुआ है बी वन, इंटर की हिट करते हैं तो आएगा ट्रू। देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ट्रू आ रहा है। बट अगर इनकी वैल्यूज को हम इक्वल कर देते हैं, जैसे यहाँ पे टू है यहाँ पे भी टू है, उस केस में क्या आएगा फॉल्स।
तो यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि एक इनइक्वालिटी ऑपरेटर है। आप इसको कैल्क या एक्सेल दोनों में अप्लाई कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर नेटवर्क में बैंडविड्थ क्या है? तो जिनका भी एग्जाम फरवरी में होने वाला है, प्लीज आप सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए, इसके बाद आप प्रैक्टिस कीजिए। आराम से आप घर बैठे एक बार में ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। पूरा सिलेबस आपको हमारे चैनल पे triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट है, 57 वीडियोस में फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा सिलेबस मिल जाएगा, तो आप यहाँ से सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अधिकतम डेटा ट्रांसफर दर। किसी भी नेटवर्क में मैक्सिमम जो उसकी क्षमता होती है, डेटा ट्रांसफर की जो क्षमता होती है, इसको बोला जाता है बैंडविड्थ। और अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स में किस कमांड का उपयोग किसी फाइल के स्वामित्व को बदलने के लिए किया जाता है? अगर किसी फाइल का ऑनरशिप चेंज करना है तो इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, C H O W N, change ownership इसका फुल फॉर्म होता है। और अगला क्वेश्चन है, एफ डी एम क्या है? और जो लोग हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ते हैं इस ऑनलाइन टेस्ट में, आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अनयूजुअल कमेंट्स ना करें। जो क्वेश्चंस हैं उससे रिलेटेड आप कमेंट्स करें या फिर आप सिर्फ आंसर रिप्लाई करें। कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कुछ लोग आते हैं और अनयूजुअल कमेंट्स करते रहते हैं, एक दूसरे के साथ वो लड़ते झगड़ते रहते हैं। तो प्लीज़ इस तरह की एक्टिविटीज़ ना करें, क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक स्टडी के लिए आते हैं और सब पढ़े लिखे लोग हैं, तो अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे होनी चाहिए। तो उम्मीद करते हैं आगे से इस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं होंगी। हालांकि मैं कमेंट सेक्शन में आप सभी को बोलता रहता हूँ और आप हमेशा कोशिश करें कि आप क्वेश्चंस पे फोकस करें, उसके राइट आंसर क्या है आप उससे रिप्लाई करें। प्लस अगर किसी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो आप वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। ओके, तो अब हम देखते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, fuse deposition modelling, जो कि एक थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी होती है। और अगला क्वेश्चन है, कौन सा एक आरपीए टूल नहीं है? कौन सा एक आरपीए टूल नहीं है? RPA means robotic process automation. ये क्वेश्चन भी दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑटोमेशन एनीवेयर। ये आरपीए का टूल नहीं है। अब कौन कौन से टूल हैं आप देख लीजिए, ब्लू प्रिज्म, यूआई पाथ, हडूप, ये सभी क्या हैं, आरपीए के टूल्स हैं। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक निष्क्रिय ऑनलाइन हमले का उदाहरण नहीं है?
क्वेश्चन काफी बेसिक सा है, बस इसकी लैंग्वेज इस तरह से लिखी गई, शायद इस क्वेश्चन को एक बार समझने में दिक्कत हो सकती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फिशिंग। निम्नलिखित में से कौन सा एक निष्क्रिय ऑनलाइन हमले का उदाहरण नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फिशिंग। और अगला क्वेश्चन जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के लिखा गया है, सेम टू सेम इसी तरह से दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया था। तो इसको जल्दी से रीड कीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ईमेल भेजते समय सीसी एक फील्ड होती है जिसको बोलते हैं कार्बन कॉपी फील्ड को संयमित रूप से आजमाना और उसका उपयोग करना एक अच्छा विचार क्यों है? तो इसको हम समझ लेते हैं क्या होता है। जैसे कि हम सीसी की फील्ड में मान लेते हैं 10 लोगों को मेल भेजते हैं, तो सेम मेल सभी को जाएगा, उन 10 लोगों को जाएगा और सबको पता होगा ये ईमेल कि, किस किस को भेजा गया, उन सभी के ईमेल आईडीज उनके नाम सभी को पता होंगे। क्योंकि सीसी में क्या होता है, ये पब्लिक होता है। जब आप सीसी में उनके ईमेल आईडी टाइप करते हैं तो जिसके पास मेल जाता है उसको पता चलता है कि ये ईमेल किस किस को भेजा गया। अब मान लीजिए इन 10 में से किसी एक के लिए आपने वो मेल रखा था, उस पर्सन को रिप्लाई करना था उस मेल का, बट यहाँ पे सभी के पास वो ईमेल जा रहा है तो ये पर्सन उसको ध्यान नहीं देगा क्योंकि ये सभी के पास जा रहा है, मीन्स कोई भी इसको रिस्पॉन्ड कर सकता है। ऐसा होने की वजह से यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है। इसी वजह से हमेशा हमें सीसी फील्ड का उपयोग नहीं करना चाहिए या फिर संयमित रूप से इसका उपयोग करना चाहिए। तो अब देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन में पूछा गया है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया गया ऑप्शन सी, सीसी फील्ड में प्राप्तकर्ता जब तक नहीं जानता कि उन्हें संदेश की एक प्रति क्यों मिल रही है, क्योंकि जब तक उसे नहीं पता होगा कि ये मैसेज या ईमेल क्यों भेजा गया है तो वह संदेश पर कार्रवाई नहीं करेगा, मीन्स रिप्लाई नहीं करेगा। लेकिन यह माना जाता है कि यह वास्तव में केवल मुख्य प्राप्तकर्ता के लिए, मीन्स अगर 10 लोगों को भेजा गया तो उसमें सभी ये सोचते हैं कि ये किसी और के लिए, मेरे लिए नहीं, किसी और के लिए। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और अगला क्वेश्चन है, फुट नोट, एंड नोट और इंडेक्स सभी को किसके रूप में इंसर्ट किया जाता है? Book mark, cross reference, hyperlink या फिर word field. Foot note, end note और इंडेक्स सभी को किसके रूप में इंसर्ट किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉजिकल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वर्ड फील्ड। ये भी क्वेश्चन दिसंबर मंथ के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया था। जब आप फुट नोट, एंड नोट या फिर इंडेक्स फील्ड इंसर्ट करते हैं तो वर्ड फील्ड के फॉर्म में इंसर्ट होता है।
हालांकि आप चाहें तो वहां पे हाइपर लिंक लगा सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, हमारे आउटपुट को एक निर्दिष्ट फाइल पर पुनर्निर्देशित करने के लिए किस प्रतीक का उपयोग किया जाता है? तो ये क्वेश्चन लाइनक्स कमांड से रिलेटेड पूछा गया है। अगर आप किसी कमांड के आउटपुट को किसी एक स्पेसिफिक फाइल में भेजना चाहते हैं, स्टोर करना चाहते हैं, तो इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिसंबर मंथ के ट्रिपल सी एग्जाम में सेम टू सेम इसी तरह से पूछा गया था। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन और इसके साथ साथ कुछ और भी क्लासेस हमारे चैनल पे चल रही हैं। डेली दोपहर 12 बजे आप आरआरबी, एनटीपीसी, जीके की क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। यूपीपीसीएल, एसएससी, आरआरबी की कंप्यूटर क्लास आप डेली शाम को 4 बजे ज्वाइन कर सकते हैं। आप इसे ट्रिपल सी के लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए जा रहे हैं। और डेली शाम को 7 बजे आप हमारी ट्रिपल सी ऑनलाइन क्लास को ज्वाइन कर सकते हो और इसके बाद जस्ट बाद ठीक 8 बजे एसएससी की जीके की क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इन सभी क्लासेस से रिलेटेड अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं या आपके पास कोई क्वेश्चन है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे वीडियोस के किसी भी वीडियो में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भेज सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हमें व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर सकते हैं। ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट GyanXp डॉट कॉम पे अवेलेबल है। आप अगर लेना चाहते हैं तो इनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप हमारी वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट GyanXp डॉट कॉम से मॉक टेस्ट देते रहिए। यहाँ पे आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे मॉडल पेपर मॉक टेस्ट अवेलेबल है, तो यहाँ से आप प्रैक्टिस करते रहिए। अगर कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो हमारा इंस्टा आईडी है GyanXp, यहाँ पे आप हमें फॉलो कर लीजिए। जो भी लेटेस्ट अपडेट होते हैं आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। और इसके साथ साथ आप हमें व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन कर लीजिए। जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम होने वाला है जनवरी 2021 में, प्लीज़ आप अपने एग्जाम के 1 2 3 4 जितने भी क्वेश्चंस आपको याद होते हैं आप हमें व्हाट्सएप पे सेंड कर सकते हैं या फिर आप इंस्टा पे भेज सकते हैं। आपके द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस को हम सेम डे डिस्कस करेंगे, इससे आपको उन क्वेश्चंस का राइट आंसर पता चलेगा। प्लस आने वाले दिनों में जो लोग ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं इसी तरह से उन सभी को काफ़ी हेल्प मिलती है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.